जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BA, BCom, BSc, MA, MCom, MSc या UG के या PG के जो भी स्टूडेंट हैं, आपका CLC 3rd Round आपको पता है स्टार्ट हो चुका है। और CLC 3rd Round की एडमिशन प्रोसेस क्या रहने वाली है, पूरी जानकारी को देखेंगे वीडियो के माध्यम से। वीडियो को शेयर कर देना है सभी के साथ में। CLC 3rd Round के बारे में एक एक जानकारी, एक एक अपडेट मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या करना है। CLC 2nd Round आपको पता है पूरी तरह से 22 तारीख को समाप्त कर दिए गए। CLC 2nd Round के बारे में सब चीज़ समाप्त हो चुकी है, ठीक है। अब दोस्तों CLC 3rd Round है हमारा, और CLC 3rd Round में हमें क्या करना होगा पूरी जानकारी को देख लेते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों CLC 2nd Round यहाँ पर समाप्त हो चुका है। 22 तारीख इसकी लास्ट डेट रखी गई थी एडमिशन लेने की। अब दोस्तों यहाँ पर CLC 2nd Round की एक लिस्ट है जो कि 24 से 27 और 25 से 28 तारीख तक आएगी। ये वो लिस्ट आएगी केवल और केवल अपग्रेडेशन लिस्ट है, ठीक है। अपग्रेडेशन लिस्ट है। अपग्रेडेशन का मतलब है जिनका नाम, जिनका नाम CLC 2nd Round में आ गया था, ठीक है। CLC 2nd Round में उन्होंने क्या किया कि CLC 2nd Round में जो कॉलेज उन्हें अलॉट हुआ था, ठीक है, जो कॉलेज अलॉट हुआ था उस कॉलेज की उन्होंने फीस जमा कर दी और फीस जमा करने के बाद में उन्होंने क्या किया, अपग्रेडेशन कर दिया, ठीक है। फीस जमा की और फीस जमा करने के टाइम पर ही उन्होंने अपग्रेडेशन कर दिया। तो अपग्रेडेशन का मतलब होता है कि जिस कॉलेज में एडमिशन ले लिया वो तो आपका सिक्योर रहेगा, ठीक है। साथ ही आपको एक दूसरा कॉलेज भी अलॉट किया जाएगा जो कि 24 से 27 तारीख के बीच में होता है। एक केवल उन्हीं छात्रों के साथ में होता है, यानी कि अपग्रेडेशन लिस्ट जो आती है केवल उन्हीं छात्रों की आती है जो अपग्रेडेशन करते हैं, और किसी की अपग्रेडेशन लिस्ट यहाँ पर नहीं आती है, ठीक है। अगर अपग्रेडेशन लिस्ट में अगर आपका बाई चांस किसी के स्टूडेंट का नाम आ जाता है तो अच्छी बात है, वैसे काफ़ी कम ही स्टूडेंट होते हैं जिनका अपग्रेडेशन लिस्ट में नाम आता है। अब दोस्तों हमें मेन बात है CLC 3rd Round की, ठीक है। CLC 3rd Round यहाँ पर आ चुका है। CLC 3rd Round में हमें क्या करना है वो हम देख लेते हैं। देखिए CLC 3rd Round 20 जुलाई से स्टार्ट कर दिया गया है UG का, ठीक है। ये UG का कॉलम है लेफ्ट हैंड साइड वाला, ये PG का कॉलम है राइट हैंड साइड वाला, ठीक है। UG के 20 जुलाई से लेकर 24 जुलाई तक यहाँ पर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चलेगी। क्या चलेगा? रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चलेगा, चॉइस फिलिंग प्रोसेस चलेगा। PG का 21 से 25 के बीच में रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग प्रोसेस चलेगा, ठीक है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किसे करना है? रजिस्ट्रेशन केवल उन छात्रों को करना है जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया, जिन्होंने CLC 2nd Round तक कोई भी काम किया ही नहीं है, ना तो रजिस्ट्रेशन किया ना ही चॉइस फिलिंग की, कोई भी काम नहीं किया, तो उन्हें रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। और दोस्तों अगर हम बात करें चॉइस फिलिंग की, तो चॉइस फिलिंग किसे करना है? चॉइस फिलिंग जो नए स्टूडेंट है उन्हें तो करना ही है, साथ ही ओल्ड स्टूडेंट जिनका CLC 2nd Round तक नाम जो कि एडमिशन नहीं हुआ है। सीधी सी बात है, CLC 2nd Round में अगर आपका अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है, CLC 3rd Round चल रहा है, तो इसमें आपको चॉइस फिलिंग करना पड़ेगा। जब तक आप चॉइस फिलिंग नहीं करोगे आपको मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आएगा। तो यहाँ पर एक बात समझ में आ गई होगी कि रजिस्ट्रेशन केवल उन्हीं छात्रों को करना है जिनका, अ, अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, यानी कि न्यू स्टूडेंट को करना है। लेकिन चॉइस फिलिंग न्यू स्टूडेंट को तो करनी है, साथ ही ओल्ड स्टूडेंट को भी करनी है जिनका अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है। बात खत्म है यहाँ पर, ठीक है।
इसके बाद में आता है 21 से 27 के बीच में और 22 से 28 के बीच में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम चलेगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम किसे करना है? न्यू स्टूडेंट को करना है। केवल और केवल न्यू स्टूडेंट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है। अगर आपका वेरिफिकेशन हो चुका है, ठीक है, अगर आपका वेरिफिकेशन हो चुका है, जो ओल्ड स्टूडेंट है, न्यू स्टूडेंट को तो वेरिफिकेशन करना है और वेरिफिकेशन ऑटोमेटिक होते हैं, इस बात का भी विशेष ध्यान रखना, ऑटोमेटिक होते हैं, आपको कॉलेज जाने की आवश्यकता नहीं है, ऑटोमेटिक आपका वेरिफिकेशन हो जाता है, ठीक है, आपको कॉलेज जाने की आवश्यकता नहीं होती। जैसे ही आपका वेरिफिकेशन हो जाता है, आपके मोबाइल नंबर पर, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आ जाता है कि आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। लेकिन जो ओल्ड स्टूडेंट हैं, जिन्होंने C L C second round में एडमिशन प्रोसेस पार्टिसिपेट किया था या अभी तक उन्होंने सारा काम कंप्लीट कर लिया था, ठीक है, तो उन्हें केवल चॉइस फिलिंग करनी थी और यहाँ पर कोई भी काम नहीं करना है, आप डॉक्यूमेंट आप वेरिफिकेशन नहीं करना है। यानी कि न्यू स्टूडेंट को तो रजिस्ट्रेशन करना है, न्यू स्टूडेंट को चॉइस फिलिंग भी करनी है, न्यू स्टूडेंट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी करना है। लेकिन दोस्तों जो भी ओल्ड स्टूडेंट है उन्हें केवल और केवल चॉइस फिलिंग करना है और कब तक करना है, यूजी के स्टूडेंट को करना है यहाँ पर हमारी 24 जुलाई तक, पीजी के स्टूडेंट को करना है 25 जुलाई तक, ठीक है, समझ में आ गया। इसके बाद में आपको क्या करना है, आपको 31 जुलाई का इंतजार करना है, यूजी के स्टूडेंट को भी और पीजी के स्टूडेंट को, क्योंकि दोनों की जो लिस्ट है वो सेम टाइम पर आने वाली है और 31 जुलाई को हमारी मेरिट लिस्ट अनाउंस की जाएगी, ठीक है। इसमें क्या होगा, अगर आपको कॉलेज मिल जाता है तो आपका पेमेंट करके, यानी कि आपको अपनी एडमिशन फीस जमा करके आपको अपना एडमिशन कंप्लीट कर लेना। लेकिन एक बात यहाँ पर ध्यान रखना दोस्तों, अगर आप यहाँ पर इकतीस जुलाई को अपनी मेरिट लिस्ट चेक करते हैं और वहाँ पर आपको दिखाई देता है no college initiate to you, इसका मतलब होता है कि आपको कोई भी कॉलेज नहीं मिला। अब आपको क्या करना है मैं आपको बताऊँ दोस्तों, अब आपको कॉलेज में चले जाना है, जो भी आपका कॉलेज है या आप जिस भी कॉलेज में एडमिशन लेना है उस कॉलेज में चले जाना और दोस्तों वहाँ पर टीचर से बोलना है या कंप्यूटर ऑपरेटर जो भी वहाँ से बोलना है कि हमारा एडमिशन है वो कंप्लीट कर दीजिए, यानी कि हमारा अलॉटमेंट लेटर एक्टिवेट कर दीजिए। क्योंकि दोस्तों सीएलसी राउंड में जो एडमिशन होते हैं वो कॉलेज के द्वारा होते हैं, इसका नाम ही है कॉलेज लेवल काउंसलिंग। यानी कि अगर आपको कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं किया गया है तो इसका मतलब कि आपका अलॉटमेंट लेटर कॉलेज के द्वारा एक्टिवेट नहीं किया गया है। और दोस्तों आपको पता है कि सीएलसी के जो भी राउंड होते हैं उनमें आप अलॉटमेंट लेटर तभी डाउनलोड कर पाते हैं जब आपका अलॉटमेंट लेटर एक्टिवेट कर दिया जाता है कॉलेज के द्वारा, एक कॉलेज के द्वारा होता है, ठीक है। आपकी भले कितनी भी परसेंटेज हो, चाहे आपकी नब्बे परसेंटेज ही क्यों ना हो, आपका नाम नहीं आएगा तब तक कॉलेज वाले आपका एक्टिवेट नहीं कर देंगे। तो दोस्तों कॉलेज की जो लिस्ट आएगी इकतीस जुलाई, उससे पहले एक बार आप अपने कॉलेज में कंसल्ट कर लेना, जिससे क्या है इकतीस जुलाई को डायरेक्ट आपका अलॉटमेंट लेटर एक्टिवेट किया जाएगा और आपका नाम आ जाएगा, अन्यथा फिर आपको परेशानियां हो सकती हैं। लास्ट राउंड इस बात का भी विशेष ध्यान रखना है। तो आपको जिस कॉलेज में एडमिशन लेना है उस कॉलेज से कंसल्ट करते रहिए बार बार, जिससे आपका अलॉटमेंट लेटर कॉलेज के द्वारा एक्टिवेट कर दिया जाएगा, ठीक है। रेगुलर का तो ऑटोमेटिक हो जाता, सॉरी यहाँ पर जो गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं, गवर्नमेंट कॉलेज वाले क्या करते हैं, ऑटोमेटिकली आपका अलॉटमेंट लेटर एक्टिवेट कर देते हैं ज़्यादातर, लेकिन जो प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं, private colleges allotment letter activate नहीं करते हैं। अलॉटमेंट लेटर एक्टिवेट कराने के लिए हमें कॉलेज जाना होता है, क्योंकि उन्हें पहले संपूर्ण फीस, जितने भी फीस होती है वो फीस देनी होती है, इसलिए वो एक्टिवेट नहीं करते हैं। सारी जानकारी समझ में आ गई होगी आपको। वीडियो को शेयर करते रहें। अगर आपको CLC 3rd Round के बारे में अब भी कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपका अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड हो जाता है तो फीस आपको 4 अगस्त तक ही जमा करना है, इस बात का भी विशेष ध्यान रखना। अगर आप 4 अगस्त तक फीस जमा नहीं करो तो आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। अलॉटमेंट लेटर कैसे डाउनलोड करना है इसके बारे में मैंने CLC first round, CLC second round के बारे में वीडियो बनाए थे, तो आप उनका, उन वीडियो को देख लेना, क्योंकि जो प्रोसेस रहने वाली है अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने की वो सेम रहने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पर करते समय मिलते हैं अगले वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।